हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गुजरात टाइटंस वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। तो दोस्तों, गुजरात अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है और बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और पॉइंट्स टेबल पर दोस्तों पहले नंबर पर है। दिल्ली कैपिटल्स अपना पिछला मुकाबला हार कर आ रहे हैं और बहुत ही बुरे फॉर्म में है और पॉइंट्स टेबल पर दोस्तों सबसे आखिरी में दसवें नंबर पर हैं। तो गौर कीजिएगा, यह मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा और इस ग्राउंड पर दोस्तों गुजरात की टीम अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम लोग पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे, उसके बाद टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं पहले इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक दोस्तों इस ग्राउंड पर IPL के तेईस मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से जो टीम पहले बैटिंग की है आठ बार जीती है और चेस करते हुए दोस्तों यहाँ पर चौदह मुकाबला जीता गया है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी दोस्तों यहाँ पर ड्यू फैक्टर के कारण चेस ही करेगी, क्योंकि बाद में बॉलिंग करना यहाँ पर मुश्किल हो जाता है। हाईएस्ट स्कोर दोस्तों पिछला मुकाबला में ही गुजरात टाइटंस ने दो सौ सात रन बनाए हुआ है। एवरेज स्कोर यहाँ पर आपको एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर के आसपास देखने को मिलेगा। लोएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स ने एक सौ दो रन बनाया है। स्कोरिंग पैटर्न देखिएगा तो दोस्तों डेढ़ सौ के नीचे छह बार स्कोर बना है और ज़्यादातर स्कोर दोस्तों एक सौ पचास और एक सौ नब्बे के बीच में बना है और दोस्तों नौ एक सौ नब्बे के प्लस भी यहाँ पर चार बार स्कोर जा चुका है। और जो पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर हुआ है दोस्तों, दो मतलब हाई स्कोरिंग मैच था, दो सौ के प्लस टारगेट किया था और उस मुकाबले में दोस्तों गुजरात टाइटंस पचपन रन से जीत हासिल की थी। टोटल दोस्तों अभी तक इस ग्राउंड पर इसी सीजन चार मुकाबले हुए हैं। स्टार्टिंग में लगातार दोस्तों तीन मुकाबले पहले बैटिंग मतलब चेस करते हुए टीम जीती है और पिछला मुकाबला दोस्तों यहाँ पर पहले बैटिंग करते हुए गुजरात जीत कर आ रही है। इस ग्राउंड पर दोस्तों फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। फास्ट बॉलर को अभी तक चार मुकाबले मिले हैं पच्चीस विकेट और स्पिनर्स को तेईस विकेट। तो दोस्तों फर्स्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग, यहाँ पर देख सकते हैं फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। तो यहाँ पर आपको दोनों बॉलर्स पर फोकस करना है और कौन से बॉलर को हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है वो भी हम लोग आगे जानेंगे, जिससे आपको टीम बनाने में आसानी होगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो अभी तक दोस्तों दोनों टीम्स के बीच दो ही बार आमने सामने मुकाबला हुआ है और दोनों का दोनों मुकाबला दोस्तों गुजरात टाइटंस ने ही जीता है। और इसी साल दोस्तों एक मुकाबला गुजरात टाइटंस ने छह विकेट से जीता था, दिल्ली कैपिटल्स उस मुकाबले में एक सौ बासठ रन की टारगेट दी थी और गुजरात दोस्तों बहुत ही आसानी से उन्नीसवें ओवर में चेस कर लिया था। और वहीं दोस्तों पिछले साल भी दोस्तों गुजरात चौदह रन से एक मुकाबला जीता था। तो देखा जाए तो दोस्तों इस मुकाबले में गुजरात की जीतने की बहुत ही ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि गुजरात फिलहाल अच्छे फॉर्म में है भी और इनका होम ग्राउंड में मुकाबला हो रहा है और हेड टू हेड में भी गुजरात बहुत ही अच्छा खेलती है दिल्ली के खिलाफ। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों रिसेंट फॉर्म में देख सकते हैं कि गुजरात का यहाँ पर बहुत ही अच्छा है, लगातार तीन मुकाबले जीतते हुए आ रहे हैं और अभी तक टोटल आठ में से छह मुकाबला जीते हैं और पॉइंट्स टेबल पर पहले नंबर पर हैं। दिल्ली कैपिटल्स दोस्तों पॉइंट्स टेबल पर दसवें नंबर पर है, अभी तक आठ में से मात्र दो ही मुकाबला जीतने पाई है और अपना पिछला मुकाबला हार कर आ रही है। तो दोस्तों अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं जो एक मुकाबला दोनों टीम्स के बीच इसी सीजन खेला गया, उस मुकाबले में कौन कौन से प्लेयर एक दूसरे टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस किए। तो इसे देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग की टीम्स में लेना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले मैं बस यही बोलना चाहूंगा दोस्तों, जो लोग भी चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मैं आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से। तो गुजरात की तरफ से रिद्धिमान साहा और शुभमन गिल ने एवरेज परफॉर्मेंस किया था, चौदह चौदह रन बनाए थे।
मिडल ऑर्डर से दोस्तों साई सुदर्शन ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, बासठ run not out. Hardik Pandya flop रहे थे, मात्र पांच ही रन बनाने पाए थे। और लो ऑर्डर से दोस्तों विजय शंकर ने अच्छा पारी खेली थी और डेविड मिलर ने। तो इस मुकाबले के लिए डेविड मिलर और विजय शंकर ग्रैंड लीग के लिए सबसे बेस्ट रहेंगे, खास करके विजय शंकर, इनको बैटिंग में प्रमोट किया जा रहा है और पिछले मुकाबले में अर्धशतक बनाकर भी आ रहे हैं। दिल्ली की बैट, बैटिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों डेविड वार्नर एकमात्र अच्छे हैं जो कि टॉप ऑर्डर से अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, सैंतीस रन बनाए थे। बाकी दोस्तों मिडिल ऑर्डर फ्लॉप रही थी और लो ऑर्डर से दोस्तों अक्षर पटेल ने आकर अच्छा पारी खेली थी, छत्तीस रन बनाया था। अब बात करते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से, जो कि बॉलर्स ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया था। मोहम्मद शमी दोस्तों गुजरात की तरफ से तीन विकेट लिए थे, राशिद खान तीन विकेट और अलजारी जोसेफ दो विकेट। तो इस मुकाबले के लिए दोस्तों मोहम्मद शमी और राशिद खान सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेंगे गुजरात की तरफ से। और दिल्ली की तरफ से दोस्तों नॉर्टजे दो विकेट लिए थे और बाकी सारे बॉलर्स ने एवरेज परफॉर्मेंस किया था। और मिचेल मार्श को भी दोस्तों एक विकेट मिली थी और आपको जैसे पता है मिचेल मार्श अभी अच्छे फॉर्म में है। तो दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से आप लोग के लिए नॉर्टजे और मिचेल मार्श दिल्ली की तरफ से और मोहम्मद शमी और राशिद खान दोस्तों गुजरात की तरफ से। और बैटिंग सेक्शन से डेविड वार्नर और दोस्तों इधर से दोस्तों आप लोग के लिए डेविड मिलर और विजय शंकर ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। तो ये होगी दोस्तों दोनों टीम्स की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर ड्रीम टीम के ऊपर, जो कि दोस्तों जब पिछला बार जब दोनों टीम्स खेली थी तो क्या दोस्तों ड्रीम टीम निकल कर आई थी। तो देख सकते हैं कि बॉलर्स ने शानदार परफॉर्मेंस किया था और खास करके दोनों बॉलर्स कैप्टन वाइस कैप्टन थे गुजरात की तरफ से। तो ये दोस्तों आप लोग देख लीजिए यहाँ पर वीडियो को पॉज करके, जिससे आपको टीम बनाने में थोड़ी सी आसानी मिलेगी। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी इस मुकाबले में गुजरात की प्लेइंग इलेवन, जो कि दोस्तों अपना पिछला मुकाबला जीत कर आ रहे हैं। उससे पहले मैं आप सभी लोगों को ये बोल दूं दोस्तों, जो लोग भी अभी तक विजन इलेवन ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं, इस मुकाबले में आप लोग के लिए यहाँ पर पचास हज़ार रुपये का फ्री गिवअवे रखा गया है। तो दोस्तों मौका का फायदा उठाइए, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कीजिए। और डाउनलोड करते ही दोस्तों आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये का welcome bonus देखने को मिलेगा, तो रेफर कोड को जरूर यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ खेलने के लिए क्योंकि बाकी ऐप्स के मुताबिक यहाँ पर आपको बहुत ही लो एंट्री फी देखने को मिलेगी स्मॉल लीग में, जिससे आप लोग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके भी यहाँ पर अच्छा खासा सेविंग कर सकते हैं। और यही नहीं दोस्तों, यहाँ पर आप लोग ग्रैंड लीग में बहुत ही आसानी से पचास लाख रुपए तक जीत सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको बाकी ऐप्स के मुताबिक बहुत ही लो कंपटीशन देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आप लोग सेकेंड इनिंग में भी टीम बनाकर बहुत ही अच्छा खासा विनिंग कर सकते हैं। और आपको जैसे पता है सेकेंड इनिंग में टीम बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्द से जल्द जाकर डाउनलोड कीजिए। और इस गेम में वित्तीय जोखिम शामिल और इसकी लत लग सकती है, तो कृपया अपने जिम्मेदारी और अपने जोखिम पर खेलें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी गुजरात की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे रिद्धिमान साहा, शुभमन गिल, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, खास करके शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या तीसरे नंबर पर, फिर विजय शंकर, डेविड मिलर, अभिनव मनोहर, फिर राहुल तेवतिया, राशिद खान, मोहम्मद शमी और यहाँ पर मोहित शर्मा और नूर अहमद। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जोशुआ लिटिल आपको यहाँ पर सब्स्टिट्यूट के तौर पर खेलते हुए दिखेंगे शुभमन गिल की जगह पर, जो कि पिछला दो मुकाबला से खेल रहे हैं। और स्टार्टिंग दोस्तों आपको यहाँ पर बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे मोहम्मद शमी और हार्दिक पांड्या, और आखिरी ओवर में दोस्तों मोहम्मद शमी और जोशुआ लिटिल, जो कि बहुत ही अच्छा बॉलिंग करा रहे हैं। तो दोस्तों अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर।
तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पर बैट्समैन को लेकर, फिर बॉलर्स को भी जानेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं ओपनर्स की। तो यहाँ पर रिद्धिमान साहा की देखा जाए तो दोस्तों पिछला दो मुकाबले से फ्लॉप रहे हैं और पिछला चार मुकाबले से दोस्तों मात्र एक ही मुकाबले में इनका बल्ला चला है, नहीं तो बाकी सभी मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं। तो दोस्तों स्मॉल लीग में आप लोग चाहें तो इन, इनको ड्रॉप करके पी सॉल्ट को ले सकते हैं, जो कि दोस्तों पिछले मुकाबले में अर्धशतक बनाए हैं दिल्ली की तरफ से, जो कि अभी अच्छे फॉर्म में है और वो भी दोस्तों टॉप ऑर्डर का ही बैट्समैन है और ओपनिंग किए थे पिछले मुकाबले में, और आप लोग रिद्धिमान साहा को ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों बड़े प्लेयर है तो आप लोग दोनों को चाहे तो शुभमन गिल और रिद्धिमान साहा को भी स्मॉल लीग में ले सकते हैं, लेकिन शुभमन गिल मेरे हिसाब से बेस्ट रहेंगे। पिछले मुकाबले में दोस्तों उनचास रन बनाते हुए आ रहे हैं और दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। अब बात करते हैं दोस्तों कप्तान हार्दिक पांड्या की, तो ये भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। तो ऑलराउंडर सेक्शन से आप लोग इनको ले सकते हैं, जो कि फिलहाल बहुत ही अच्छा बॉलिंग और बैटिंग कर रहे हैं और पिछले मुकाबले में छब्बीस रन बनाए हैं। और विजय शंकर की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि विजय शंकर को प्रमोट किया जा रहा है बैटिंग में और सेकेंड डाउन आ रहे हैं दोस्तों पिछले दो तीन मुकाबले से बैटिंग करने, और इनका हेड टू हेड भी रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है दिल्ली के खिलाफ। तो आपको लोग को मैंने बता ही दिया कि विजय शंकर इस मुकाबले के लिए डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। पिछले मुकाबले में इक्यावन रन not out बनाए हैं और डेविड मिलर बत्तीस रन not out, और यही दोनों प्लेयर्स दोस्तों पिछले मुकाबले में दिल्ली के खिलाफ आखिरी मतलब कह सकते हैं कि अंत में आकर अच्छी पारी खेले थे। अभिनव मनोहर ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, पिछले मुकाबले में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है और इस मुकाबले में उससे के पहले दोस्तों बयालीस रन बनाए और राहुल तेवतिया दोस्तों पिछले मुकाबले में इनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला। तो टॉप ऑर्डर दोस्तों आप लोग के लिए शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या बेस्ट रहेंगे और Wriddhiman Saha small league grand league के लिए, और यहाँ पर Vijay Shankar, David Miller, David Miller को आप लोग स्मॉल लीग में ले सकते हैं, चाहे डेविड मिलर की जगह पर विजय शंकर को, जो कि इनसे पहले बैटिंग करने आएंगे। तो ये होगी दोस्तों गुजरात के बैट्समैन के रिकॉर्ड्स। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि दोस्तों जो गुजरात के बॉलर्स हैं, जो कि दो मेन बॉलर हैं, राशिद खान और मोहम्मद शमी, दोनों ने तीन तीन विकेट लिया है। भले ही दोस्तों राशिद खान को पिछला मुकाबला विकेट ना मिला हो, लेकिन इस मुकाबले के लिए बेस्ट तो रहेंगे ही। और खास करके दोस्तों क्योंकि इनका दोनों दोनों बॉलर्स का दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, और जब पिछली बार खेले थे दोस्तों मैंने आपको ड्रीम टीम बताया, कैप्टन वाइस कैप्टन थे और सबसे ज़्यादा पॉइंट्स इन्होंने ही दिया था। तो इस मुकाबले के लिए दोनों आप लोग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए स्मॉल लीग के लिए साथ साथ ग्रैंड लीग के लिए भी बेस्ट रहेंगे, क्योंकि इस ग्राउंड पर दोस्तों बॉलर्स को ही मदद मिलती है और उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर कह सकते हैं ना कि ज़्यादा छक्के चौके देखने को मतलब छक्के तो देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि बहुत ही बड़ा ग्राउंड है। और जो सबसे बड़ा यहाँ पर नाम निकल कर आ रहा है दोस्तों मेगा ग्रैंड लीग के लिए, जो कि इस मुकाबले में आपको बहुत ही आसानी से जितवा सकते हैं, जो कि दोस्तों नूर अहमद। नूर अहमद देख सकते हैं कि अभी तक चार मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर आठ विकेट ले चुके हैं, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है दोस्तों, और इनको बहुत ही कम लोग लिए हुए हैं। इनकी जगह पर सभी लोग राशिद खान को ले रहे हैं। तो इस मुकाबले के लिए नूर अहमद आप लोग के लिए स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग के लिए भी बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। मोहित शर्मा का आप लोग ग्रैंड लीग में ले सकते हैं, जो कि पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिली। जोशुआ लिटिल अभी सब्स्टिट्यूट के तौर पर खेल रहे थे, ये ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। हार्दिक पांड्या बैटिंग से अच्छे फॉर्म में है, बॉलिंग करा रहे हैं, लेकिन उतना ज़्यादा इनको बॉलिंग से विकेट नहीं मिल रही है। तो दोस्तों आपको बॉलर्स में तीन बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है, राशिद खान, मोहम्मद शमी और नूर अहमद पर। तो अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं क्या रहेगी दिल्ली कैपिटल्स की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको ओपनिंग करते हुए डेविड वार्नर दिखेंगे पी सॉल्ट के साथ, और पी सॉल्ट दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, इसीलिए मैं आपको प्रीफर कर रहा था इनको लेने के लिए, ना कि रिद्धिमान साहा को, जो कि पिछले तीन मुकाबले से फ्लॉप चल रहे हैं। तीसरे नंबर पर दोस्तों मिचेल मार्श, जो कि पिछला ग्रैंड लीग की टीम में हम लोग इनको कप्तान बनाया था। फिर दोस्तों यहाँ पर मनीष पांडे, फिर प्रिया गर्ग को पिछले मुकाबले में खिलाया गया था, फिर अक्षर पटेल, रिपल पटेल, अनरिक नोटजे, फिर यहाँ पर कुलदीप यादव, फिर ईशांत शर्मा और यहाँ पर मुकेश कुमार। तो ये रहेगी दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की प्लेइंग इलेवन। स्टार्टिंग में दोस्तों और पावर प्ले में आपको यहाँ पर ईशांत शर्मा बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे अर्निक नोटजे के साथ। और आखिरी ओवर में दोस्तों मिचेल मार्श ने बॉलिंग कराया था, शानदार विकेट लिया था और नोटजे के साथ बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे आपको मिचेल मार्श आखिरी ओवर में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों देखा जाए तो डेविड वार्नर को छोड़कर दोस्तों स्टार्टिंग से ही कुछ यहाँ पर अच्छे फॉर्म में दिखे नहीं है बैट्समैन, लेकिन दोस्तों पिछला मुकाबला में थोड़े बहुत दोस्तों दो बैट्समैन अच्छे फॉर्म में आए हैं, जिनका नाम दोस्तों पी सॉल्ट है और मिचेल मार्श है। दोनों दोस्तों प्लेयर्स अर्धशतक बनाए, लेकिन भले ही दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स पिछला मुकाबला नहीं जीती हो, लेकिन ये दोनों प्लेयर्स अच्छा खेले हैं। डेविड वार्नर पिछले मुकाबले में फ्लॉप रहे थे, जीरो पर आउट हो गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि दोस्तों अच्छे प्लेयर नहीं है और इनको आपको नहीं लेना है। स्टार्टिंग से एकमात्र प्लेयर थे दोस्तों दिल्ली की तरफ जो कि अकेले लड़ रहे थे, अकेले दोस्तों जीत मतलब कह सकते हैं कि अकेले एक तरह से देखा जाए तो जीत जीतने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जीत नहीं पा रहे थे टीम। तो दोस्तों इस मुकाबले के लिए आप लोग के लिए स्मॉल लीग के हिसाब से डेविड वार्नर बेस्ट रहेंगे, विकेट कीपर से पी सॉल्ट जो कि पिछले मुकाबले में फॉर्म में आ चुके हैं, और दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से मिचेल मार्श। तीन दोस्तों टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स को आपको लेकर चलना है। अब ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो मनीष पांडे बेस्ट रहेंगे, क्योंकि इस ग्राउंड पर दोस्तों बॉलर्स को मदद मिलती है। तो मनीष पांडे देखा जाए तो दोस्तों लगातार तीन मुकाबलों से डबल डिजिट में नंबर बनाते हुए आ रहे हैं, लेकिन भले पिछले मुकाबले में एक रन बनाए हो, लेकिन बड़े प्लेयर इस मुकाबले के लिए मेगा ग्रैंड लीग के लिए आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। प्रियांक गर्ग, दो प्रियांक गर्ग की बात करें ग्रैंड लीग के रहेंगे यहाँ पर शाहरुख खान ग्रैंड लीग के लिए। अक्षर पटेल को तो आपको लेकर ही चलना है, जो कि हर मुकाबले में दोस्तों बहुत ही शानदार खेल रहे हैं, 25 से 30 प्लस स्कोर कर रहे हैं और दोस्तों हर मुकाबले में विकेट भी ले रहे हैं। रिपल पटेल की बात करें, रिपल पटेल तो ग्रैंड लीग के लिए रहेंगे। तो दोस्तों बैटिंग सेक्शन में स्मॉल लीग के हिसाब से David Warner, P Salt, Mitchell Marsh और दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से अक्षर पटेल बेस्ट रहेंगे। बाकी दोस्तों सारे आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए। और जो बैट्समैन यहाँ पर बेंच पर बैठे हुए हैं सारे मतलब लगभग मैंने रिकॉर्ड लिख, लिखो मतलब रिसेंट परफॉर्मेंस लिख दिया है, तो कोई भी दोस्तों खेलते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। अब डायरेक्ट बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर सारे बॉलर्स की परफॉर्मेंस को लेकर। तो देखा जाए तो दोस्तों इधर से कुछ ही बॉलर्स हैं जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जो कि पहला नाम है दोस्तों अक्षर पटेल, जो कि लगातार चार मुकाबले से हर मुकाबले में एक दो दो विकेट लेते आ रहे हैं और अभी तक टोटल सात विकेट लिए हैं। तो इस मुकाबले के लिए सबसे बेस्ट रहेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से। और दोस्तों कुलदीप यादव की बात करें तो पिछले मुकाबले में इनको विकेट ना मिली हो, लेकिन बॉलिंग से अच्छे फॉर्म में रहेंगे। और मिचेल मार्श दोस्तों आपको पता ही पिछले मुकाबले में चार विकेट लिए हैं और दोस्तों बॉलिंग बैटिंग से भी अर्धशतक बनाए हैं। तो इस मुकाबले के लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि आखिरी ओवर में बॉलिंग करेंगे और बैटिंग से तो अच्छे फॉर्म में आ ही चुके हैं। तो दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप लोग कुलदीप यादव को ले सकते हैं बॉलिंग में, ऑनरिक नोटजे को, और दोस्तों यहाँ पर अक्षर पटेल को ले सकते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से और मिचेल मार्श को। तो इस मुकाबले में आपको बता दिया जो टॉप के यहाँ पर चार मैंने नाम लिखे हैं, चारों आप लोग के लिए स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, खास करके अक्षर पटेल जिनको बहुत ही कम लोग ले रहे हैं। अब बॉलिंग सेक्शन से देखा जाए तो दोस्तों दो बॉलर्स इस मुकाबले के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे। सबसे पहला नाम आता है ईशांत शर्मा, जो कि लगातार यहाँ पर विकेट तो ले रहे हैं, लेकिन इनको सभी लोग इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि बहुत दिनों के बाद इन्होंने वापसी किया है। और मुकेश कुमार आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे दिल्ली की तरफ से बॉलिंग सेक्शन से। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर दिल्ली के बॉलर्स के रिकॉर्ड्स। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर की प्लेयर्स के ऊपर। तो दोस्तों गुजरात की तरफ से जो हमारे की प्लेयर रहेंगे दोस्तों शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या, नूर अहमद, राशिद खान और मोहम्मद शमी। और दिल्ली की तरफ से जो हमारे की प्लेयर रहेंगे David Warner, P Salt, Mitchell Marsh, Axar Patel और यहाँ पर एनरिक नॉर्टजे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब हम लोग बात कर लेते हैं बेस्ट टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी से ये बोल दूं कि जो लोग भी चैनल पर पहली बार हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आएगा सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो तो मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। और टेलीग्राम पर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, जल्द से जाकर जुड़ जाइए। तो बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन से। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, रिद्धिमान साहा और पी सॉल्ट। देखा जाए तो दोस्तों रिद्धिमान साहा भी ओपनिंग करेंगे और पी सॉल्ट भी दोस्तों ओपनिंग करेंगे। तो यहाँ पर पी सॉल्ट पिछले मुकाबले में फिफ्टी नाइन रन स्कोर किए हैं। तो इस मुकाबले के लिए देखा जाए तो दोस्तों पी सॉल्ट मेरे हिसाब से बेस्ट रहेंगे। रिद्धिमान साहा लगातार तीन मुकाबले से फ्लॉप रहे हैं, लेकिन बड़े प्लेयर तो दोस्तों यहाँ पर हम दोनों विकेट कीपर को लेकर चलेंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैंने गुजरात की तरफ से शुभमन गिल को लिया जो कि ओपनिंग करेंगे, और फिर डेविड वार्नर को यहाँ पर मैं लेकर चल रहा हूँ और यहाँ पर मैं डेविड मिलर को ले रहा हूँ। तो डेविड मिलर की जगह पर आप लोग विजय शंकर को ले सकते हैं, क्योंकि डेविड मिलर और विजय शंकर दोनों अच्छे फॉर्म में हैं और विजय शंकर दोस्तों पहले आ रहे हैं बैटिंग करने, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ आप लोग इनकी जगह पर उनको ले सकते हैं। अब नीचे से बात करें तो दोस्तों मनीष पांडे आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे, भले ही पिछले मुकाबले में एक ही रन बनाए हो, लेकिन उससे पहले हर मुकाबले में पच्चीस से तीस रन स्कोर कर रहे हैं और मिडल ऑर्डर के प्लेयर हैं। और इस मुकाबले में दोस्तों आपको मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स पर थोड़ा फोकस करना है, क्योंकि यहाँ पर बॉलर्स को भी मदद मिलती है। साई सुदर्शन दोस्तों खेल नहीं रहे, लेकिन इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, अगर खेलते हैं बाई चांस तो आप लोग के लिए बेस्ट रहेंगे। और बाकी दोस्तों नीचे से कुछ खास आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलेंगे जो कि बेस्ट रहने वाले हैं। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से। तो यहाँ पर जो हमारे सबसे बेस्ट रहेंगे अक्षर पटेल और मिचेल मार्श दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, जो कि दोनों के दोनों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। खास करके दोस्तों मिचेल मार्श जो कि पिछले मुकाबले में चार विकेट लिए हैं और दोस्तों अर्धशतक भी बनाए हैं। और यहाँ पर हम लोग हार्दिक पांड्या को लेकर चलेंगे जो कि दोस्तों गुजरात के कप्तान हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग तीन ऑलराउंडर को लेकर चलेंगे और अगर आप लोग यहाँ पर विजय शंकर को लेना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग ले सकते हैं रिद्धिमान साहा की जगह पर विजय शंकर को, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, या तो डेविड मिलर की जगह पर ले सकते हैं क्योंकि इनसे पहले बैटिंग करने आएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं तो नीचे से उतने कुछ खास ऑलराउंडर नहीं है। अब बॉलिंग सेक्शन से बात की जाए तो यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन हो रही होगी हो रही होगी क्योंकि दोनों टीम्स में काफ़ी बॉलर ऐसे हैं जो कि अच्छे फॉर्म में हैं। तो सबसे पहले दोस्तों राशिद खान और मोहम्मद शमी को लेकर चलना है, क्योंकि इनको तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, क्योंकि इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। जब पिछली बार खेले थे दिल्ली के खिलाफ तो दोनों बॉलर्स ने तीन तीन विकेट लिया था और ड्रीम टीम में दोस्तों दोनों बॉलर्स कैप्टन वाइस कैप्टन बने थे। अब नीचे से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग एक बॉलर को लेकर चलेंगे एनरिक नॉर्जे को, जो कि इस मुकाबले के लिए बेस्ट रहेंगे। तो ये हो गया हमारे यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन। अब इस टीम में दोस्तों क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं टॉस के हिसाब से।
अगर दोस्तों गुजरात की टीम टॉस जीतेगी तो यहाँ पर मैं कोशिश करूंगा कि दोस्तों यहाँ पर नूर अहमद को भी अपनी टीम में रखने के लिए, नहीं तो मैं क्या करूंगा सिंपल सिंपल दोस्तों यहाँ पर मैं पी सॉल्ट नहीं तो रिद्धिमान साहा की जगह पर यहाँ पर मैं नूर अहमद को ले लूंगा, क्योंकि नूर अहमद का आप लोग रिसेंट परफॉर्मेंस देख ही सकते हैं, चार मुकाबले में इन्होंने आठ विकेट लिया है। और बाकी सारे बॉलर्स देखा जाए तो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट रहेंगे और इस मुकाबले में आप लोग जो मतलब जोशुआ लिटिल को भी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, जो कि दोस्तों सब्सिट्यूट के रूप में खेल रहे हैं हर मुकाबले में और अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। में बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऊपर। तो कैप्टन के लिए दोस्तों इस मुकाबले के लिए सबसे बेस्ट आप लोग के लिए रहने वाले हैं मिचेल मार्श, जो कि दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे और बैटिंग करने फर्स्ट डाउन आएंगे और बॉलिंग पिछले मुकाबले में किए हैं, चार विकेट लिए हैं, तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि इस मुकाबले में भी इनको बैटिंग करने का मौका मिले, बॉलिंग करने का मौका मिलेगा। और यहाँ पर वाइस कैप्टन हम लोग हार्दिक पांड्या को लेकर चलेंगे, जो कि बैटिंग और बॉलिंग ये भी करेंगे। तो आप लोग वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, शुभमन गिल को बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं हार्दिक पांड्या को लेकर चल रहा हूँ, जो कि दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। तो ये होगी हमारी टीम कॉम्बिनेशन। और मैं आपको बोल दूँ कि फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, तो लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्द से जाकर ज्वाइन कर लिया। वहां पर अभी बहुत ही शानदार आपको टीम देखने को मिल रही होगी, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की भी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम की प्रीव्यू, फिर विजन इलेवन की टीम के ऊपर। दोस्तों ये रहने वाली हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू, दो विकेट कीपर को मैंने लिया, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर और तीन मैंने यहाँ पर लिया है दोस्तों बॉलर को। यहाँ पर पी सॉल्ट, रिद्धिमान साहा की जगह पर टॉस के हिसाब से मैं यहाँ पर नूर अहमद को ले सकता हूँ, नहीं तो दोस्तों विजय शंकर को। तो दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं बहुत ही शानदार एप्लीकेशन विजन इलेवन की टीम के बारे में। तो इस मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव भी रखा गया है, तो जल्द से जाकर कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो स्लॉट फुल हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों विकेट कीपर से हम लोग लेकर चलेंगे पी सॉल्ट को, ग्रैंड लीग के हिसाब से तो बेस्ट रहेंगे ही, खास करके स्मॉल लीग में डिफरेंशियल पिक रहने वाले हैं। तो जो कि दोस्तों रिद्धिमान साहा से कंपेयर किया जाए तो अच्छे फॉर्म में है रिद्धिमान साहा, लगातार दोस्तों तीन मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बाद बैटिंग सेक्शन से, तो यहाँ पर हम लोग डेविड मिलर को लेकर चलेंगे, शुभमन गिल को, और यहाँ पर दोस्तों सॉरी दोस्तों डेविड वार्नर, शुभमन गिल और डेविड मिलर को लेकर चलेंगे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारे तीन बैट्समैन। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग सबसे पहले अक्षर पटेल को लेंगे, मिचेल मार्श और हार्दिक पांड्या को। और बॉलिंग सेक्शन से बात की है तो दोस्तों सबसे पहले नॉर्जे, राशिद खान और मोहम्मद शमी को लेकर चलेंगे। और नीचे से दोस्तों इस टीम में मैंने नूर अहमद को भी लिया हुआ है। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारे विजन इलेवन की टीम। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे शुभमन गिल रहेंगे और वाइस कप्तान दोस्तों यहाँ पर मिचेल मार्श। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी विजन इलेवन की टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली है हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू। विकेट कीपर से मैंने यहाँ पर पी सॉल्ट और रिद्धिमान साहा दोनों में से किसी को भी ले सकते हैं। कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ पर Shubman Gill, vice captain Mitchell Marsh और थोड़ी बहुत दोस्तों गुजरात को फेवर करते हुए टीम बनाई है। चार मैंने बॉलर को लिया हुआ है दोस्तों यहाँ पर नूर अहमद, मोहम्मद शमी, राशिद खान, तीन मैंने ऑलराउंडर को लिया हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर अगर आप लोग पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आएगा सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।